आज मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूँ एक तम नए तरीके के बहुती सुन्दर स्वादिस्ट खस्ता समोसे और यह जो समोसे हैं यह हमारे वो कॉमन वले समोसे नहीं हैं यह बहुती सुन्दर और एक्स्टर क्रिस्पी जिसे बनाना इतना आसान है है कि समोसे में समय लगता है आपको उसका आधा भी नहीं लगेगा और आज की यह स्पेशल समोसे में आपको स्वाद मिलेगा समोसे का भी मठरी का भी कतलेट्स का भी तो चलिए शुरू करते हैं हाई एब्रीवन मैं हूँ पारूल कुगवित पारूल इस्पैशल में आपका बहुत बहुत स्वागत है अगर आपने मेरे इस नए चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे दिए गए रैट बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक क चूटी चमच अजवाइन तो इस तरह हाथ से क्रश करके अजवाइन डालेंगे और अब इसमें डाल देंगे एक चूटी चमच नमक स्वादनुसा और एक तम खस्ता बनाने के लिए समोसे में हम डाल रहे हैं एक चोथाई का अपमान के चलिए तीन बड़ी चमच है ओईल आप घी भी डाल सकते हैं अब इन सभी चीजों को पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इस तरह से मैदा के साथ सब चीज़े कर लीजे जिससे की रेशे रेशे में अच्छे से ओईल का मौईन इसमें चला जाए होता है तब ही तो जो हमारे नए समोसे हैं वो बनेंग और इसका एक कड़ा आटा लगाएं यानि ना तो बहुत ज़्यादा टाइट और ना ही बहुत ज़्यादा सॉट एक सेमी सॉफ्ट आटा आटा आप बोल सकते हैं हमें लगाना होगा मान के चलिए कि जो पूरी का आटा हम लगाते हैं उसे थोड़ा समुलाई और ये देखिए आच्छी तरके से मैंने आटे को गूत लिया है और ये देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है सेमी सॉफ्ट हमने आटे को लगाया है तो चलिए इसको ढग करके लग देते हैं लगबा 15 मिनट के लिए 15 मिनट में ये बढ़िया सेट हो और जब आटा सेट हो रहा है तो च्ट पट से टयार कर लेते हैं سमाऊ से की बहुत ही च्ट पटी बड़िया सी फिलिंग तो उसके लिए पर दो बलेवे अलो जेने मैने ग्रेट कर लिया था दो बड़े साइस के उबलेवे अलू लिये थे मैंने और यह जो हम फिलिंग बना रहे है न यह बिलकुल इंस्टेंट फिलिंग है बहुत कम मेहनत में एक्तम सौधिस चटपटी फिलिंग आप त्रयार कर सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च बारिक कटी हुई अरी कटा हुआ हरा धनिया आदा चोटी चमच लाल मिर्ची पाउडर बादा नुसार नमाक एक चोथाई चोटी चमच गरम मसाला जिसकी रैसिपी में आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ आप उसे जरूर देखें चो इसको डालना ऑप्शनल है अगर आप आज नहीं लाइक करते हैं तो ना डालें अब यहां पर हम एक चीज और डालेंगे वह है चावल का आटा जो इसको बाइंडिंग देगा किर्स्प बनाएगा तो यह वाली जो चमच है इसकी चार बड़े चमच में चावल का आटा डा तो आपके पास चार ओप्शन है और यह देखिए मैंने अची तरीके से आलू के मिक्स को तयार कर लिया है तो चलिए अब हम थोड़ा सा एक छोटे आमले जितना एक बॉल तोड़ेंगे इसे रोल करें और इसका एक सिलिंडर यानि लंबा सा इस प्रकार से एक रोल तयार क करेंगे और यह लीजिए मैंने इस तरह से सभी रोल्स को सिलिंडरिकल तयार कर लिए है अब यह मैंने लिये एक बड़ी चमक्र मैट्श थोड़ा से डालेंगे इसमें पानी सिर्फ एक्छोडी चमक्रोर इसका गाडा सा पेस्ट बना लेंगे यह देखिए pushing यह तरह से पे लंबा रोल जैसा बना लीजे इसको अब हम लगवक तीन भाग में अलग कर लेते हैं और इस तरह से एक लोई सी बनाकर के अब हम एक लेंगे बेलन और इसको डिरेक्ट हम बेल लेंगे यहां पर ओयल या आठा चड़कने की भी जरुवत नहीं चूंकि इसके इंदर जो बिल्कुल ऐसी थिकनेस का हमको रखना होगा और उसके बाद तो बहुत ही आसाने से बनाना बस इसको आप चार भाग में डिवाइट कर दीजे इस तरह से और एक बार इस तरह से यह हो गया तो आपको एक पीस इस तरह से थिकोना मिल गया तो अब मैं क्या करना होगा आप एक नाइफ से एक यहां से हम कट करेंगे और इसी तरह से एक हम यहां से कट लगाएंगे फिर एक यहां से और यह देखिए कि यह तीनों लाइन मेंने थोड़ी छोटी बड़ी रखी है इस तरह बड़ी फिर थोड़ी चोटी फिर थोड़ी और छोटी इसी तरह यहां से भ तो आपको तिकोना मिल जाएगा तो मैंने अच्छे सापको इसलिए एक्स्पेइन कर दिये जिस आपको किसी भी प्रकार की परीशन ना हो इसी तरह से में एक बार आपको और दखा देती हूँ यह देखिए कुछ इस तरह से तो सभी को इसी तरह तयार करेंगे अब आप लीजे इस तरह से एक टिकोना जो भी ट्राइंगल हमने तयार किया था और लेंगे हम यह मैदा वाला पेस्ट और पेस्ट को इसके इस तरह से किनारों पर जिससे कि जब हम समोसी को बनाएं तो वह पटे नहीं आप पानी भी लगा सकते हैं और सारी लाइंस जो भी हमने कटकी ती उपर भी लगा देगे अब हम लेंगे हमारा रोल और रोल को हल्का सा यू दबाते हुए इस पर यहां से रखेंगे थोड़ी स्पेस नीचे छोड़ देंगे और ऊपर थोड़ी स्पेस हमारा जाली पैकट समोसा लग रहा है ना कितना सुन्दर और बनाना कितना आसान है बस कट लगा कर इस तरह साले पीसे बना लीजे तो सभी को हम इसी प्रकार तैयार करेंगे और लीजे हमारा दूसरा पीस भी तैयार है तो इसी तरह सभी को हम बना लेंगे अभी जाली समोस को तैयार कर लिया है और यह देखने में कितने सुन्दर लग रहे हैं बहुत ही प्यारी इसकी लुकिंग आई है बनने के बाद यह और भी अच्छे लगेंगे अच्छे से मीडियम पर कर लिया है रहा है इस ओकषे कडाई बस उतनी इसको एक बार में आफ और अब हम इसको बिलकुल टॉच नहीं करेंगे जब यह हलके से गॉर्डन होके उपर आजाएंगे तब हम इसको फिलिप करेंगे हमारे समोसी हलके उपर आगे हैं तो एक फोक या स्पून की मज़द से धीरे से कुलट दे और दोनों साइड से बिलकुल गॉर्डन होने तक हमेने बढ़िया फ्राइ कर लेंगे ये लिए जे बहुत ही प्यारा गॉर्डन कलर आ गया है ये देखने में इतने सुन्दर लग रहे हैं कि जब तक बनाएंगे आपको आपके ही मुह में पानी आजाएगा इतने सुन्दर और खसता क्यूभी लो फ्लेम पर इनको हमने फ्राइ किया है ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितनी सुन्दर इसकी डिजाइन आई है कि सब देखते रह जाएंगे कि ये कैसे बनाया आपने हर तरफ से क्रिस्पी क्रेंची और कितने सुन्दर और ये लिजी हम बिलकल तैयार है हमारे नई तरह के जटपट बढ़ने वाले क्रिस्पी क्रेंची जाली पैकेट समोसा ये देखने से ही लग रहा है ना कितने सुन्दर ये देखिए और ये देखिए मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ सुना अपने अवास ये ज्यादा देव तक भी क्रिस्पी बने रहते हैं खास बात इन समोसे की ये है मार्केट से जो हम समोसे लाते हैं या जो ट्रैडिशनली बनाते है वो जल्दी मुलाइम पढ़ जाते हैं पर ये जल्दी नहीं मुलाइम पढ़ेंगे जिस तरीके से हम नहीं बनाया है तो इसमें मठ्री जैसा खस्ता पन भी होता है एक बहुत ही बड़ी अस्वाद होता है और एक नई चीज हो जाती है तो दिवानी पर आप इसे जरूर ट्रै करें और मैंने ये क्रिस्पी खस्ता समोसे को यहां सर्व किया है हरे धनिये के च करती हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको यह रास पी अच्छी लगी है तो प्लीज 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 लाइक जरूर कीजे सभी फैमिली फ्रेंड शोसुल साइट्स पर शेयर करें और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मैंने फोर वाचिक कुक वेट पारोल जै हिस जै भारत